नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। bollywood actress Janhvi Kapoor भले ही फिल्मी बैकग्राउंड से आती हैं, लेकिन उन्होंने अपनी पहचान खुद बनाई है। बॉलीवुड में उन्होंने अपनी पहचान खुद बनाई है। जाह्नवी कपूर का इंडस्ट्री में करियर ज्यादा समय का नहीं हुआ है, लेकिन वह अक्सर लाइमलाइट में आ जाती हैं। इसके साथ ही जाह्नवी कपूर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी हमेशा चर्चा का विषय बनी रहती हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि वह शिखर पहाड़िया को डेट कर रही हैं। इन दावों के पीछे सच्चाई ये है कि दोनों अक्सर साथ में नजर आते हैं। फिलहाल जाह्नवी कपूर और उनके र्यूमर्ड बॉयफ्रेंड यानी कि शिखर पहाड़िया एक बार फिर साथ में एयरपोर्ट पर स्पॉट हुए हैं। जाह्नवी कपूर और शिखर पहाड़िया फ्राइडे को मुंबई के कलीना एयरपोर्ट पर स्पॉट हुए थे। दोनों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गई। जैसे ही वो स्पॉट हुए, उनकी जो फोटोज थी वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। जाह्नवी कपूर जब एयरपोर्ट पर नजर आई तो उन्होंने व्हाइट ड्रेस पहनी हुई थी। जाह्नवी कपूर ने काला चश्मा भी लगा रखा था। शिखर पहाड़िया ने व्हाइट शर्ट के साथ पैंट पहन रखी थी। उन्होंने हाथ पर कोट डाला हुआ था। शिखर पहाड़िया ने भी चश्मा लगा रखा था। तो उसके साथ ही जाह्नवी कपूर का अक्सर शिखर पहाड़िया के साथ नाम जोड़ा जाता है कि दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। हालांकि जाह्नवी कपूर ने कभी इस बात से मना नहीं किया है कि वो उसे डेट कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। शिखर पहाड़िया ने भी जाह्नवी कपूर के साथ अपना नाम जोड़े जाने पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। हालांकि ये दोनों अक्सर साथ में ही दिखाई देते हैं। जाह्नवी कपूर और शिखर पहाड़िया को कई पार्टीज में एक साथ स्पॉट किया गया है। इन दोनों के फोटोज और वीडियोस हमेशा एक साथ ही नजर आते हैं और ए, और जैसे ही वो एक साथ नजर आते हैं तो वो वायरल हो जाते हैं। जाह्नवी कपूर के अफेयर के चर्चे शिखर पहाड़िया के अलावा ईशान खट्टर के साथ भी रहे हैं। इन दोनों ने फिल्म धड़क के साथ अपने काम की जो बॉलीवुड में डेब्यू किया था। जाह्नवी कपूर ने साल 2018 में फिल्म धड़क से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। इस दौरान उनके ईशान खट्टर के अफेयर की खबरें सुर्खियों में बनी रही थी। जाह्नवी कपूर की पाइपलाइन में film Mr and Mrs Mahi, film Bawaal और फिल्म एनटीआर थर्टी में नजर आने वाली है। तो इसी तरह की तमाम बॉलीवुड की खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।